हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel R D study 99 में। और इस वीडियो में हम सामाजिक स्तरीकरण को देखेंगे, यानी कि जो Social stratification है वो आखिर वो क्या होता है, सामाजिक स्तरीकरण क्या होता है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। और देखिए, यदि सामाजिक स्तरीकरण को हम देखें, आम शब्दों में देखें, तो जो हमारा समाज होता है, अब समाज में हमें क्या होता है कि हमें उच्च वर्ग भी देखने को मिलता है, यानी कि हायर सोसाइटी हमें देखने को मिलता है, हायर क्लास हमें देखने को मिलता है, और जो निम्न वर्ग होता है यानी कि लोअर क्लास हमें देखने को मिलता है, यानी कि उच्च वर्ग और निम्न वर्ग हमें दोनों देखने को मिलते हैं। और इनके मध्य में एक विभाजन होता है, समाज इनके बीच में एक विभाजन कर देता है, जिसको हम बोलते हैं सामाजिक स्तरीकरण। यानी कि जो समाज में उच्च वर्ग हो गए और निम्न वर्ग हो गए, इनके मध्य में एक विभाजन होता है जिसे हम सामाजिक स्तरीकरण कह स्तरीकरण कहते हैं। जैसे कि आमतौर पे हमारी जो सोसाइटी है, सोसाइटी में भी हमें सामाजिक स्तरीकरण देखने को मिलता है। जैसे आ, हमारी कोई सोसाइटी है, वहाँ पे कोई अमीर आदमी है, रिच पर्सन है, तो उसे देख के हमें ये भाव आता है कि यार ये अमीर हैं और हम गरीब हैं, या या तो हम अमीर हैं और वो गरीब हैं। तो इस प्रकार से जहाँ पे ऐसा भाव आता है, अमीर और गरीब का भाव आता है, या उच्च वर्ग और निम्न वर्ग का भाव आ जाता है, और इनके मध्य में विभाजन हो जाता है। अब विभाजन भी कई आधार पे इनके बीच में विभाजन होता है, कार्य के आधार पे होता है, आ, आयु के आधार पे हो गया, या इनकम के आधार पे हो गया, और ऑक्यूपेशन के आधार पे हो गया, जो इनका व्यवसाय है उनके आधार पर भी इनमें विभाजन हो जाता है। तो इसे हम कहते हैं सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं। अब देखिए, जैसे कोई भी समाज है, चाहे वो हमारे इंडिया का समाज हो गया या आ, कोई अदर फॉरेन कंट्री हो गया, अमेरिका हो गया या ऑस्ट्रेलिया हो गया, कोई भी देश का समाज हो गया, तो उस पर हमें क्या देखने को मिलता है कि वहाँ पे कोई जाति होती है, समूह होता है, तो उसको उसकी आयु हो गया, उसके लिंग और व्यवसाय के आधार पर उनको एक उत्तरदायित्व सौंपा जाता है, और जिसके आधार पर उन्हें निम्न स्तर और उच्च स्तर प्रदान किया जाता है। यानी कि कोई जैसे पढ़ा लिखा व्यक्ति हो गया तो उसे कोई हायर पोस्ट मिल गई, जैसे कोई अनपढ़ आदमी है या कम पढ़ा लिखा है तो उसे उतना अच्छा पोस्ट नहीं मिल पाता है। तो इन ऐसे इससे क्या होता है कि उनके बीच में एक वो मतभेद उत्पन्न हो जाता है, जिसे हम सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं। उदाहरण के लिए यदि हम देखें, जो हमारा हिंदू समाज है, अब हिंदू समाज में हम प्राचीन समय में देखें तो कभी जो ब्राह्मण होते थे उनको उच्च दर्जा प्राप्त होता था, आज भी है, लेकिन स्थिति काफ़ी बदल चुकी है। लेकिन जो हिंदू समाज में है कि जो ब्राह्मण होते थे उनको काफ़ी ऊंचा स्थान प्रदान किया जाता था और शूद्रों को निम्न स्थान प्रदान किया जाता था। तो ये एक प्रकार का सामाजिक स्तरीकरण है कि उनको उनके कार्यों के आधार पर बांट दिया गया है, तो ये सामाजिक स्तरीकरण कहलाता है। अब हम देखते हैं कि जैसे कोई समाज है तो समाज में हम किसी को अगर हम उच्च उच्च स्तर प्रदान कर रहे हैं या निम्न स्तर हम उनको प्रदान कर रहे हैं, तो आखिर कैसे हम उनको वो स्तर हम दे रहे हैं। तो प्रत्येक समाज में किसी जाति अथवा समूह को उसकी आयु के आधार पर, लिंग के आधार पर, व्यवसाय के अधिकार पर या जो उसका पद है कि वो किस पद पर विराजमान है एवं उसका क्या उत्तरदायित्व है, उसी के आधार पर हम उनको निम्न स्तर और उच्च स्तर में हम विभाजित करते हैं। यानी कि जो सामाजिक स्तरीकरण है, Social stratification, वह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें व्यक्तियों के समूहों को उनकी प्रतिष्ठा, संपत्ति और शक्ति की मात्रा के सापेक्ष पदानुक्रम के विभिन्न श्रेणियों में उच्च व निम्न रूप में स्तरीकृत किया जाता है। यानी कि हम समाज में देखेंगे कि जैसे कोई व्यक्ति है, उसकी हम प्रतिष्ठा देखेंगे या उसकी संपत्ति हो गई या उसकी, उसके पास क्या पावर है और पावर उसके पास कितनी मात्रा में है, अधिक मात्रा में है या कम मात्रा में है, या उसका हम पद देखेंगे तो उसी के आधार पे हम विभिन्न आदमियों को उच्च और निम्न रूप में हम वो कर देते हैं, उनको बैठा देते हैं हमारे समाज में, जिसके कारण क्या होता है कि एक समाज में एक स्तरीकरण आ जाता है। यानी कि जो समाज है, समाज में उच्च वर्ग और निम्न वर्ग के मध्य में जो विभाजन हमें देखने को मिलता है वो सामाजिक स्तरीकरण कहलाता है। यानी कि हायर क्लास हो गया, लोअर क्लास हो गया, और इनके बीच में जो डिवीज़न हो रहा है, एक भावना आ रही है कि तुम उच्च क्लास के हो, हम निम्न क्लास के हैं, तो इसी को हम सामाजिक स्तरीकरण कह-, कहते हैं। और इसी के आधार पर जो कई समाजशास्त्री हुए उन्होंने अलग-अलग तरीके से इसको व्यक्त किया हुआ है कि आखिर सामाजिक स्तरीकरण होता क्या है। तो हम देखें आग ऑगबर्ग और निम्न कॉफ के अनुसार देखें तो ऑगबर्ग और निम्न कॉफ बोलते हैं कि स्तरीकरण उस प्रक्रिया को कहते हैं जिसमें व्यक्ति या समूह एक स्थिर स्थिति, स्थिति की क्रमबद्धता में बांटे जाते हैं। आखिर मतलब वही हुआ कि जो स-, समाज में हम व्यक्तियों को किस में बांट रहे हैं, उनकी स्थिति में बांट दे रहे हैं, हायर क्लास में बांट दे रहे हैं, उच्च क्लास में हम बांट दे रहे हैं, निम्न क्लास में बांट दे रहे हैं। तो ये ऑगबर्ग और निम्न। और यदि हम देखें एक समाजशास्त्री हैं रेमंड मोरे, रेमंड मोरे, तो रेमंड मोरे को हम देखें तो रेमंड मोरे बोलते हैं कि जो स्तरीकरण होता है वो समाज का एक क्रमबद्ध विभाजन है जिसमें जो संपूर्ण समाज होता है वो कुछ उच्च व कुछ निम्न सामाजिक इकाइयों में विभाजित कर दिया जाता है। यानी कि हम समाज को ऐसे बांट रहे हैं कि, अ, क्रमबद्ध रूप से हम बांट रहे हैं, किसी को हम उच्च पदों पे हम बांट रहे हैं, किसी को हम निम्न स्तर पे बांट रहे हैं। यानी कि उच्च मतलब कि कुछ काम जो है उच्च, जो अपनी योग्यता के आधार, योग्यता को दिखाकर, अ, उच्च पदों पर पहुंच रहे हैं, कुछ कार्य को वो कर रहे हैं और कुछ कार्यों को जो निम्न सामाजिक इकाइयाँ हैं तो इनके मध्य में एक प्रकार से कार्य का, अ, बंटवारा हो रहा है। तो कार्य कार्य के आधार पर यहाँ पे लोगों को बांटा जा रहा है, उसे हम बोलते हैं सामाजिक स्तरीकरण। क्योंकि क्या होता है कि जो कार्य के आधार पर किसी के व्यवसाय को के आधार पर भी जो सामाजिक समाज को बांटा जाता है तो उसको भी सामाजिक स्तरीकरण ही बोलते हैं। जैसे कार्य के आधार पर, जैसे कोई कार्य है, हायर पोस्ट का कोई कार्य है, जैसे हम विद्यालय देख लें तो विद्यालय में कोई जो प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल के पास पावर्स हैं, पूरा मैनेजमेंट वहाँ पे प्रिंसिपल के हाथ में है, उसके नीचे टीचर्स आते हैं, फिर टीचर्स के अंदर भी जो वहाँ पे स्वीपर हो गए या कुछ अन्य जो वहाँ पे पोस्टें होती है वो आते हैं, तो इसके कार्य के आधार पर भी वहाँ पे सामाजिक स्तरीकरण हो रहा है। उसके बाद आते हैं हम सदरलैंड और वुड्सबर्ग, ये बोलते हैं कि जो सामाजिक स्तरीकरण है वो केवल अंतक्रिया एवं विभेदीकरण, ये विविधीकरण हो गया, लेकिन ये विभेदीकरण है, विभेदीकरण। तो वो बोलते हैं कि जो स्तरीकरण है वो केवल अंतक्रिया और विभेदीकरण की एक प्रक्रिया है जिसमें कुछ व्यक्तियों की तुलना में कुछ को उच्च स्थिति प्राप्त होती है। अब देखिए ये, अब कोई समाज है, अब समाज में तो हर किसी को उच्च स्थिति प्राप्त नहीं होगी, कुछ व्यक्तियों को ही उच्च स्थिति प्राप्त होती है। तो उन, तो वो सदरलैंड और वुड्सबर्ग यही बोल रहे हैं कि जो समाज है वो एक विभेदीकरण की प्रक्रिया है और उसमें कुछ को उच्च स्तर प्रदान किया जाता है और कुछ को निम्न स्तर प्रदान किया जाता है। और ये वाला तो अकबर और निम्न कौफ वाला पिछली वाली स्लाइड में हो गया था, तो ये नहीं देखेंगे हम इसमें। और गिस्टबर्ड बोलते हैं कि जो सामाजिक स्तरीकरण है, तो सामाजिक स्तरीकरण का जो अर्थ है वो समाज की कुछ ऐसी स्थायी समूह या श्रेणियों में विभक्त करने वाली व्यवस्था से है जिसके अंतर्गत सभी श्रेणियों व समूह श्रेष्ठता अधिकता के संबंधों द्वारा एक दूसरे से बधी होती है। उसके बाद आते हैं हम पासन्स। पासन्स बोलते हैं कि किसी सामाजिक व्यवस्था में उच्च व निम्न व्यवस्था में विभक्त होना ही सामाजिक स्तरीकरण है। यानी कि हम सामाजिक स्तरीकरण में क्या देख रहे हैं, जो डेफिनेशन यहाँ पे समाजशास्त्री देख रहे हैं, सबका मतलब एक ही हो रहा है कि जो उच्च पद है और निम्न स्तर है, यानी कि उच्च स्तर और निम्न स्तर में हम समाज को बांट रहे हैं, तो वही क्या है, सामाजिक स्तरीकरण है। यानी कि अगर हम आसान से शब्दों में देखें, जहाँ पे निम्न व उच्चता का भाव आया, सॉरी ये उच्चता था, उच्चता, यानी कि निम्न व उच्चता का भाव आया, यानी कि तू अमीर है या मैं गरीब हूँ, तो इस प्रकार से जहाँ पे ये भाव आ गया वो वहाँ पे हमें सामाजिक स्तरीकरण देखने को मिलता है। जो सामाजिक स्तरीकरण वो हमें बिल्कुल प्राचीन समय से हमें देखने को मिलता है। जो समाज प्राचीन सम, समय से ही कई वर्गों में बटा हुआ है, कई जातियों में बटा हुआ है, तो प्राचीन काल से ही हमें जो स्तरीकरण हमें देखने को मिलता है।
यानी कि हम सामाजिक स्तरीकरण को देखें तो हम बोल सकते हैं कि जो सामाजिक स्तरीकरण है वो जो व्यक्तियों के समूह के आधार पर, हम जो व्यक्तियों का ग्रुप हो गया उसके आधार पर हम उनको उच्चता व निम्नता के स्तर पर हम बांट देते हैं। तो उच्चता व निम्नता का स्तर पर जो विभाजन होता है वही सामाजिक स्तरीकरण कहलाता है। और सामाजिक स्तरीकरण में हम जो मुख्यतः हम जो समाज में असमानता का अध्ययन कर रहे हैं कि समान समाज में किस प्रकार की असमानताएं वो विद्यमान है, तो उसका हम अध्ययन करते हैं सामाजिक स्तरीकरण में। और जो ये असमानताएं होती है ये मुख्य रूप से जन्म से भी हो सकती है, जन्म से भी हो सकती है। और जन्म से मतलब कि उसका किस प्रकार से विकास हो रहा है, और सामाजिक भी इसका स्तरीकरण हो सकता है। यानी कि हम बोल सकते हैं कि जो सामाजिक स्तरीकरण है वो एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें व्यक्तियों के समूह को उनकी प्रतिष्ठा हो गई, संपत्ति हो गई, शक्ति की मात्रा के सापेक्ष पदानुक्रम में विभिन्न श्रेणियों में यानी कि उच्च व निम्न रूप में स्तरीकृत किया जाता है। तो ये था हमारा सामाजिक स्तरीकरण, उसकी डेफिनेशन और जो उसकी परिभाषाएं थी वो इसमें हमने देखी। अगर यदि थोड़ा आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, लाइक भी कर देना और कमेंट करके भी मेरे को बता देना कि कुछ कमियां थी तो वो, ताकि मैं जो नेक्स्ट वीडियो में उनको कवर कर सकूं। तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो thank you दोस्तों इसको देखने के लिए।